इस वीडियो में आपको बताऊंगा जो आपको पता ही नहीं होगा लगबग तो इंडिया में ट्रिपल आइटी इस बनाए गया था इसके लिए या फिर इसी के लिए बोल सकते हो बर जबलपूर एक ऐसा कॉलेज है जिसका केंपस में क्या होता आपका मेकनिकल इंजिनियरिं या फिर स्मार्ट मेनुफैक्ट्रिंग बोल सकते हो या फिर डिजाइने कोर्स करवाया आता है तो यह थोड़ा अलग है बाकी ट्रिपल आइटी से अल्ली फ्यू ट्रिपल आइटी जो ही करवाते हैं बीटेग और एंटेग भी इनके स्पेसलाइशन है अगर हम बात करें यह अब एस्टेबलेस्मेंट की तो कोटा जो है वह खुला है दो है तेरा में जवलपूर वे बैक 2005 में केमपस की बात करूंगा कोटा खुत एक एंपस भी नहीं है निटी जाइपूर केमपस में चल रही है बर जो जवलपूर उसे खुत केमपस है काफी बढ़ा केमपस है सो इसे यह कॉलेज थोड़ा यूनी अधर बनता इसके फैसलिटीज जो हैं लाजवाब हैं फिलाल केमपस फैसलिटीज जो हैं काफी अच्छे हैं जो मेरे को डेटा मेरे पास है उसके हिसाब से बता रहा हूँ आपको अगर हम बात करें जो कोर्सेज है नमबर और से कॉलेज तो टेफिनिटली उनके पास थोड़ा एक्सपर्टीज ज़्यादा है बट जो कोटा है वो एनाइटी केमपस में चल रही है तो एक्सपर्टीज को इनके पास भी कमी नहीं है तो उस लेवल पे रिसोर्सेज फैसलिटीज उपर्चुनिटीज उनमें कुछ खास आपको फर्क नहीं दिखेगा लैब्स उतना इदा फर्क नहीं दिखेगा आपको लगबग बराबर ही दिखेंगे आपको फीज की बात करते हैं बीटे का फीज है आपका कोटा का है साड़े आट लाग जवलपूर का लगबग आपका आट लाग है एमटे का फीज है कोटा अगर हम बात करेंगे आपका जो और एक इंपॉर्टन चीज है प्लेसमेंट का तो जब्लपूर का पैकेज्ट है वह लगबग दस लाख है विक इस मच्जिग जो मैं आप तब comparison कर रहा हूं बहुत सरे top colleges IITs and IITs के हिसाप से अच्छा है मैंने देखा है और यह जबलपूर mechanical करवाती है और smart machine कर बाती है और design कर वाती है इससे चुली एक चीज यहां पर क्या होता है यह चीजें थोड़े से minimum हो जाता है मतलब क्या बता हूं इसका मतलब package average उतना तो कम होए था विकॉस इस सारे courses के जो demand है और supply है और paying capacity उसमें थोड़ा सा difference as compared to IT and CSE right तो यह था पूरा मेरे साफ से जो मुझे आपके सब्सक्राइब करना था दोनों बच के बीच में difference thank you very much मिलता है नेक्स वीडियो में लाइक कमेंट सब्सक्राइब God bless you all